नमस्कार, News29India में आपका स्वागत है। मैं कृतिका जैन और आइए आपको दिखाते हैं कांग्रेस के वचन पत्र को लेकर विधायक तुलसीराम सिलावट से खास बातचीत। सांवेर विधानसभा से कांग्रेस विधायक तुलसीराम सिलावट ने कांग्रेस के वचन पत्र और किसानों की दो लाख तक की कर्ज माफी के संबंध में News29India से चर्चा की। चर्चा में तुलसीराम सिलावट ने कहा कि मुख्यमंत्री बनने के कुछ ही घंटों में कमलनाथ ने अन्नदाताओं का दो लाख का कर्ज माफ कर अपने वचन को पूरा किया। इसके अलावा युवाओं के रोजगार, पेंशन और बेटियों के लिए विवाह की बढ़ी हुई राशि देने का काम भी प्रारंभ कर दिया गया है। मंत्रिमंडल के गठन वाले सवाल पर सिलावट बोले कि मंत्रिमंडल में कौन आएगा, इसका फैसला मुख्यमंत्री और हाईकमान तय करेगी। इसके बाद उन्होंने कहा कि वचन पत्र के एक एक शब्द को हमारी पार्टी पूरा करेगी और उस पर कार्य करना शुरू भी कर दिया है। युवाओं को काम दिलाने के दिशा में कमलनाथ ने योजनाएं बनानी शुरू कर दी हैं। तुलसीराम बोले कि व्यापारियों की समस्याओं के समाधान के लिए भी कमलनाथ के पास प्लान तैयार है।
सांवेर विधानसभा से जीते हुए कांग्रेस के प्रत्याशी तुलसीराम जी सिलावट के साथ हूँ और सबसे पहले मैं उनको उनके जीतने की उसमें बधाई देता हूँ। तुलसीराम जी, आपको बहुत बहुत बधाई हो।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको, बहुत बहुत धन्यवाद।
तुलसीराम जी, अब आपकी सरकार जो है बन चुकी है और भव्य आयोजन भी हुआ और हाँ।
नहीं, सरकार बन गई। हमने जो एक घोषणा की थी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी ने,
जी।
हमारे मुख्यमंत्री कमलनाथ जी ने, देश के पूर्व केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने, मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह जी ने, राहुल भैया ने, अरुण यादव जी ने, हमने कहा था कि मध्य प्रदेश के अंदर हमारी सरकार बनेगी, दस दिन में किसानों का दो लाख रुपए का कर्ज माफ हो जाएगा। पर देश में पहला उदाहरण है, हमारे मुख्य बन, मुख्यमंत्री जी बनने के बाद कमलनाथ जी ने कुछ घंटों में अन्नदाताओं के कर्ज माफ की वो वचन को पूरा किया। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि सत्तर प्रतिशत मेरा मध्य प्रदेश ग्रामीण अंचल में बसता है, इसलिए हमने वो सबसे पहले प्राथमिकता के आधार पर हमारी कांग्रेस की सरकार ने जो जनादेश मिला था उसको पूरा करने का वचनबद्ध पूरा एक काम किया। दूसरा, युवाओं को रोजगार की बात की, पेंशन की बात की, हमारी बेटियों के लिए उनमें जो अंशदान देना था वो किया। ये काम हमने प्रारंभ कर दिया है।
जिस तरीके से एक्शन में आई है आपकी सरकार, अब आने वाले कुछ समय में मंत्रिमंडल का भी गठन होने वाला है, तो मंत्रिमंडल का जब गठन होगा तो उस वक्त आप भी उसमें एक मंत्री के रूप में ही
हाँ। हम्म। आपके माध्यम से मुझे पता पड़ रहा है मध्य प्रदेश कौन मंत्री बने, क्या करे, कौन मंत्रिमंडल में आएगा, ये हमारी मुख्यमंत्री जी का केंद्रीय नेतृत्व की बात है, ये उनके ऊपर निर्णय है।
ए, होंगे। तो
जो जिम्मेदारी मुझे मिलेगी, एक कांग्रेस के छोटे से कार्यकर्ता के नाते मैं समर्पित भाव से, समर्पण के साथ उस जिम्मेदारी का निर्वाह करने के लिए पूरी कोशिश करूंगा।
चलिए, सरकार बन चुकी है, मंत्रिमंडल गठन हो जाएगा, कुछ और चीजें होंगी, मुख्य मुद्दे क्या होंगे जिनको आप सबसे पहले करना चाहेंगे?
हो जाएगा। नहीं, आप जानते हो हमारा मुख्य मुद्दा, हमारा एजेंडा क्लियर है, तय है।
जी,
हमारा उद्देश्य हमारे सामने, हमारा लक्ष्य हमारे सामने है, हमारा संकल्प हमारे सामने, जो वचन हमने पत्र निकाला है उसको साथ शब्द पालन करने का कांग्रेस पूरी प्रयास करेगी। हमारी सरकार उसमें खरा उतरने के लिए कटिबद्ध है।
अभी दो लाख रुपए के कर्ज माफी का ऐलान हो चुका है, उसका उन्होंने पत्र भी जारी कर दिया मुख्यमंत्री जी आदरणीय कमलनाथ जी ने।
हो चुका है, जी जी। तो हमारी सरकार काम कर रही है कि नहीं?
जी, और दूसरा एक आशा कार्यकर्ताओं का भी मानदेय 2000 उन्होंने बढ़ाया है, आज ही दिया है।
बढ़ाया है, आज ही बढ़ाया। हाँ,
तो अब आप क्या देखते हैं कि जो आगे का प्लान है वो किस तरीके से होगा?
जो आप जानते, मैंने कहा कि जिस प्रकार से हमारी सरकार काम कर रही है, जो हमने वचन पत्र जो मध्य प्रदेश की जनता को जो बीच में लाए थे, एक एक शब्द उसको पूरा करने के लिए हमारी सरकार कटिबद्ध है और उसी में कार्य करना प्रारंभ कर दिया गया है।
अभी क्या प्रशासनिक सर्जरी होना तय है?
आप इंतजार करते जाइए, आपके नतीजे आपके सामने धीरे धीरे सब आते जाएंगे।
अच्छा, अब युवाओं को बहुत आपकी सरकार से आशा है, तो जो बेरोजगार लोग हैं
नहीं नहीं, युवाओं को भी है, हमारे जो हमारे अन्नदाता हैं उनकी उनकी भी अपेक्षाएं हमसे थी, वो हमने पूरी की।
जी,
युवाओं के लिए भी कल घोषणा की गई है, उनके भविष्य को भी संवारा जाएगा, उनको भी जिम्मेदारी दी जाएगी, उनको भी रोजगार से लगाने का प्रयास हमारी सरकार करेगी।
कमलनाथ जी का एक कल बयान आया था कि हम 70 परसेंट लोगों को, मध्य प्रदेश के लोगों को रोजगार मुहैया कराएंगे, जो जो भी यहाँ पर उद्योग लगेंगे वो 70 परसेंट उसमें मध्य प्रदेश के लोगों का। लेकिन एक उनका बात गया कि यूपी और बिहार के आके लोग, इस पर क्या कहें?
नहीं नहीं नहीं, वो उसमें उसमें मैं कोई कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं करूंगा। उसको क्या क्या मैंने कोई पूरी जानकारी लेके, क्योंकि मैं हमारे प्रदेश के मुखिया हैं, हमारे कांग्रेस के मुखिया हैं, हमारे मुख्यमंत्री हैं, और उनका जो संकल्प है युवाओं को काम देने का, और वो कर रहे हैं, इस दिशा में काम भी कर रहे हैं।
कौन आए कौन, पहली हमारी जो काम करने के लिए प्रयासरत कर दिया उन्होंने।
तो व्यापारियों के लिए क्या कोई नया कुछ क्या?
प्रतीक्षा करो आप, हर व्यापारियों से हमारे मुख्यमंत्री जो बन चुके हैं उन्होंने अलग अलग पूरे मध्य प्रदेश में उनसे चर्चा की, उनके प्रतिनिधिमंडल से मिले और क्या क्या व्यापारियों की समस्याएँ, उसका समाधान कैसे हो, उनसे चर्चा कर चुके हैं। उनके जहन में, उनके दिमाग में ये सारी व्यापारियों के लिए भी एक प्लान है।
जी, आज कमलनाथ जी ए, पुलिस हेडक्वार्टर भी गए थे, वहाँ भी कुछ उन्होंने ऐलान किया है, कुछ जो वचन पत्र को लेके कि मैंने जो भी जी।
जी। नहीं नहीं, मुख्यमंत्री जी हैं जो उन्होंने वचन पत्र पत्र के अंदर हमारे जो प्रदेश की सेवा करते हैं पुलिसकर्मी, उनके लिए जो उन्होंने वचन पत्र में कहा था, उसी के संदर्भ में उन्होंने आज जो बात कही है, मैंने कहा कि वचन पत्र का एक एक शब्द पूरा किया जाएगा।
तुलसीराम सिलावट जी का कहना है कि हमारी सरकार ने जो वचन पत्र में लिखा है उसको हम पूर्ण तरीके से निभाएंगे, चाहे बेटा हो, बेटी हो, किसान हो, बेरोजगार हो, व्यापारी हो, सभी के लिए, युवाओं के लिए, हम सभी के, समाज के हर तबके के लिए, अंतिम व्यक्ति के लिए, लिए हम जो है कार्य करेंगे।
युवा युवा या समाज का समाज का अंतिम व्यक्ति हो, समाज का अंतिम व्यक्ति उसके लिए भी।
जो हमने वचन पत्र में लिखा है वो पूर्ण तरीके से हम उसको निभाएंगे, ये मेरा वचन है और चौमुखी विकास की ओर ध्यान देंगे। इंदौर से आशुतोष द्विवेदी, कैमरामैन गुलाब यादव के साथ।
सांवेर विधायक तुलसीराम सिलावट से चर्चा के बाद News29 India ने किसानों से भी चर्चा की। किसानों ने कर्ज माफी के इस फैसले को ऐतिहासिक बताते हुए आजादी के बाद किसी भी मुख्यमंत्री ने इस तरह का फैसला नहीं लेने की बात कही। किसानों ने वृद्धावस्था पेंशन को 300 से बढ़ाकर हजार रुपए करने पर हर्ष होने की बात कही है। कन्याओं को मिलने वाली छब्बीस हजार से राशि बढ़ाकर इक्यावन हजार रुपए करना पार्टी की बहुत बड़ी उपलब्धि मानी जा रही है। News29 India संपादक आशुतोष द्विवेदी के साथ कैमरामैन गुलाब यादव की रिपोर्ट।
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी, कमलनाथ जी, ज्योतिरादित्य सिंधिया और दिग्विजय सिंह जी के नेतृत्व में अभी विधानसभा के चुनाव में एक वचन पत्र जारी किया गया था। उसमें सारे बिंदुओं पे उन्होंने फैसले लिए। मुख्यमंत्री बनने के बाद किसानों का कर्जा माफ़ किया, इक्यावन हज़ार रुपये कन्याओं को किया, सोलह हज़ार रुपये जो जननी में मिलते हैं छब्बीस हज़ार किए, युवाओं को रोजगार देंगे, मंडियों में नकद भुगतान करेंगे। सारी उन्होंने ये बोला कि अक्षरशः वचन पत्र का पालन किया जाएगा। ये मुख्यमंत्री कमलनाथ जी ने बोला है। हम प्रदेश के वासी समस्त किसान उनके आभारी हैं। मुख्यमंत्री कमलनाथ जी के, राहुल गांधी जी के, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के, दिग्विजय सिंह जी के हम आभारी हैं कि जिन्होंने पहली ऐसी सरकार है देश में कि जिन्होंने मुख्यमंत्री बनते ही किसानों को कर्जा माफ़ किया, इक्यावन हज़ार रुपये दिए, कन्याओं को दिया, पुलिस मुख्यालय गए, पुलिसों को वहाँ भी बुला सकते थे अपने हेडक्वार्टर पर, वो पुलिस मुख्यालय में चल चल के गए। बहुत बड़ी उपलब्धि है हमारी कांग्रेस सरकार की और हम ये चाहते हैं कि अक्षरशः उसका पालन किया जाएगा और प्रदेश को उसकी काफ़ी सुविधाएं मिलेगी।
हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने और राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी ने, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने जो वचन पत्र जारी किया है और जो वचन दिया है इस प्रदेश की जनता को, उस वचन को निभाने के लिए हमारे मुखिया, हमारे मुख्यमंत्री शपथ के मात्र एक घंटे बाद उस कार्य को पूर्ण करने के लिए, अपने वचन को निभाने के लिए सक्रिय हैं। और मुख्यमंत्री जी ने जो वादा किया था कि कन्याओं की शादियों में जो छब्बीस हज़ार रुपया मिलता था उसको इक्यावन हज़ार देने की घोषणा की थी। और एक बड़ी खुशी की बात यह है कि वो किसी भी वर्ग की कन्या हो, चाहे एक संपन्न किसान हो, एक संपन्न व्यक्ति हो या गरीब व्यक्ति हो, जो भी इसका लाभ लेना चाहेगा उसको इक्यावन हज़ार रुपये अपनी बच्ची की शादी के लिए मुख्यमंत्री योजना के अंतर्गत प्रदान किया जाएगा। और इससे क्षेत्र में गरीबों में बहुत खुशी का माहौल है।
हमारा ये कहना है कि सम्माननीय कमलनाथ जी ने जो किसानों का ऋण माफ़ किया दो लाख तक का, ये इतना ऐतिहासिक फैसला लिया उन्होंने, आज तक आज़ादी के बाद किसी मुख्यमंत्री ने नहीं लिया। ठीक है? उसके बाद उन्होंने जो दूसरे मुद्दे जैसे आशा कार्यकर्ताओं का जो दिया है उन्होंने, और सबसे बड़ा काम उन्होंने किया है कि वृद्धावस्था पेंशन उन्होंने तीन सौ रुपये से बढ़ाकर एक हज़ार कर दी गई है। इससे किसानों में और बेचारे वृद्धों में और आशा कार्यकर्ताओं में बहुत हर्ष है और आगे किसानों को ये उम्मीद जगी है कि हमारे लिए, किसानों के लिए मुख्यमंत्री हमारे और परम आदरणीय राहुल गांधी जी बहुत कुछ करने वाले हैं। और बहुत अच्छा फैसला है कि उन लोगों ने कम से कम उपेक्षित जो रहे उनको साप्ताहिक अवकाश का भी शायद उन्होंने एक घोषणा करने वाले हैं कि पुलिस वाले जो चौबीस घंटे की नौकरी करते हैं बेचारे, उनको साप्ताहिक अवकाश भी नहीं मिलता है, उनके परिवार के साथ नहीं दे सकते हैं वो। तो ये बहुत अच्छा उनका जो है फैसला है।
अभी की खबरों में बस इतना ही। लगातार खबरों के लिए बने रहिए News29India के साथ। एक देश सारे प्रदेश।